हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम चैप्टर जो है आपका थर्ड उसकी बुक exercise करेंगे। फर्स्ट जो है आपके फिल इन the blanks हैं। First fill in the blanks जो है आपका क्या है कि लुइस ब्रेल जो थे डेवलप्ड ब्रेल सिस्टम, उन्होंने क्या किया था, ब्रेल सिस्टम जो है उसको डेवलप किया था। जो लैंग्वेज होती है एक, this language is raised alphabet based on dots, मतलब ये जो लैंग्वेज होती है वो किसके बेस पर होती है, जैसे कि आपको अल्फ़ाबेट्स जो होते हैं वो डॉट डॉट में उभरे हुए होते हैं और उससे कौन लोग पढ़ते हैं, जो अंधे बहरे जो लोग होते हैं, विकलांग लोग जो होते हैं वो इस लैंग्वेज से पढ़ते हैं। नेक्स्ट है पॉइंटेड पेन। पॉइंटेड पेन का यूज़ कौन किसमें किया जाता है, is use for writing, लिखने के लिए किया जाता है ब्रेल लैंग्वेज में। ये ब्रेल लैंग्वेज जो होती है उसमें क्या किया जाता है, पॉइंटेड पेन का यूज़ किया जाता है। पॉइंटेड पेन एक डिवाइस होती है जिसे हम क्या कहते हैं, स्टाइलस बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड जो है, if there are any physically disabled pupil, यदि यहाँ पर कोई मतलब एक कोई फिजिकल डिसेबल्ड जो होते हैं मतलब विकलांग व्यक्ति है इन your area, तुम्हारे आसपास, then talk to them, आप उससे बात करेंगे, and find out that they are capable of doing which type of task, मतलब वो किस तरीके का वर्क कर सकता है, आपको इस बारे में इसमें राइट करना है। अब आपको देखना है कि आपके एरिया में किस टाइप का कोई भी विकलांग व्यक्ति है, या वो अंधा है या बहरा है या फिर उसके पैर नहीं है, लंगड़ा है, यानी कि तो आप उसके लिए जैसे कोई व्यक्ति है लंगड़ा है तो आप वो क्या काम कर सकता है, टेलर का काम कर सकता है, सिलाई का काम कर सकता है। तो आप उसके बाद उससे क्या करेंगे, यहाँ पर टेलर लिख सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग लिखना होगा उसमें, जैसे आपके आसपास जिस टाइप का कोई व्यक्ति होगा उस टाइप से ही हम इसमें आंसर राइट करेंगे। यदि अंधा व्यक्ति है तो अंधा क्या कर सकता है, सिंगिंग कर सकता है, और जिस तरीके का मतलब कि बहरा व्यक्ति है तो वो अच्छा राइट भी कर सकता है यदि उसकी आंखें सही है। तो हम क्या करेंगे, इस क्ला-, इस जो क्वेश्चन है इसको हम क्लास में ही करेंगे, सब बच्चों से पूछकर, मतलब कि जिस जिसके पास में जैसा कोई व्यक्ति रहता है उसके बारे में वैसा ही राइट कराएंगे। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा क्या है, name the native country of Louis Braille, यानी कि लुइस ब्रेल जो थे उसकी नेटिव कंट्री कौन सी थी, जहाँ मातृभूमि से बोलते हैं, तो वो कौन से देश में पैदा हुए थे, वो थे फ्रांस में पैदा हुए थे। कहाँ पर, फ्रांस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is stylus. Stylus किसे बोलते हैं, मैंने अभी बताया था एक डिवाइस होती है जिससे ब्रेल स्क्रिप्ट जो होती है उस पर आप राइट करते हैं, वो किससे, स्टाइलस से ही हम राइट करते हैं। इसमें क्या लिखा है मैंने, stylus is a small mechanical device use for writing, जो किसके लिए यूज़ की जाती है, लिखने के लिए, ब्रेल बाय हैंड यानी कि हाथ के द्वारा, और जो ब्रेल स्क्रिप्ट जो होती है उसके ऊपर राइट करने के लिए काम में ली जाती है। ये जो टू क्वेश्चंस जो है आपके बुक में जो है लास्ट में दिए हुए हैं, ये मैंने यहाँ पर आपसे राइट कराए हैं।
नेक्स्ट है हमारा इंस्ट्रक्शन, एक ये दिया हुआ है आपको कि यदि पॉसिबल है तो telecast of news for mute deaf pupil on Doordarshan can be show in the class. यदि मतलब पॉसिबल हो सकता तो क्या जो वो होते हैं बहरे और वो होते हैं जो अंधे और बहरे लोग होते हैं गूँगे, उनको हम क्या करते हैं दूरदर्शन से उनसे न्यूज़ सुना सकते हैं या फिर शो कर सकते हैं इन क्लास में। नेक्स्ट हमारा एग्जामिनेशन टाइप क्वेश्चन है आपके, कौन से हैं ये टिक द, जिन्हें आप बोलते हैं tick the correct. First question क्या है, look at the picture given below. आपको जो ये पिक्चर्स दी हुई है मतलब क्या राइट हुआ हुआ है, ये इंडिया राइट हुआ है, तो आपको इसमें क्या करना है, I as per Braille script identify करना है कि आई कैसे राइट हो करोगे आप। इसमें से चार ऑप्शन दिए हुए हैं आपसे, इन चारों में से आपको क्या करना है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा। अब आप देख सकते हैं कि आई कहाँ बना हुआ है, ये बना हुआ है, ये देखो दो हमारे पास आई बने हुए हैं, तो आप इससे देख सक देख सकते हैं कि नीचे कौन से से मैच कर रहा है। ये सेकंड वाला जो है आपका बी, बी में आई बना हुआ है। ओके डियर स्टूडेंट्स, ये आपका हो गया, इसका जो आंसर है ये क्या होगा हमारा बी वाला इसका आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारा लुक एट द पिक्चर, ये पिक्चर देखनी है आपको और इसमें से क्या करना है, एम को आइडेंटिफाई करना है ब्रेल स्क्रिप्ट में। तो अब आप देखें एम कैसे बना हुआ है, कैसे बना हुआ है एम, इसमें देखो दो जो पॉइंट हैं ऊपर वाले उभरे हुए मोटे हैं थोड़े, अब इसमें देखेंगे कौन से उसमें पेज में आपके मतलब ऐसे उभरे हुए हैं। डी वाला जो है आपका, डी में देखो क्या है, दो ऊपर वाले जो हैं उभरे हुए हैं, फिर दो बीच वाले जो हैं बारीक हैं, फिर एक जो है पॉइंट वो बहुत मोटा है और फिर वो साइड वाला जो है बहुत बारीक है। तो यानी कि एम कैसे बनता है इसमें, ऐसे बनता है। नेक्स्ट है हमारा, अब आपको ये पिक्चर देखनी है, इसमें क्या आइडेंटिफाई करना है, वाई जो होते हैं साइन लैंग्वेज में मैंने बताई थी, यानी कि हाथ के जो इशारे से जो लैंग्वेज होती है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। बी कैसे बनता है, ये देखो कैसे बना हुआ है, आपने देखा भी है। ओ कैसे बनता है, वाई कैसे बनता है। अब इसमें हमें किसको आइडेंटिफाई करना है, वाई को आइडेंटिफाई करना है। तो वाई कैसे बनेगा, आपकी तीन उंगलियां जो हैं वो मुड़ी हुई होंगी और दोनों जो साइड वाले अंगूठा और छोटे वाली जो उंगली होती है वो आपकी क्या है, खुली हुई होंगी। तो इसमें कौन सा आ जाएगा आपका, बी वाला जो है ये हमारा वाई है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है हमारा, मैंने आपसे आपसे बोला भी था अभी कि जो ये आपके जो क्वेश्चन है, टू क्वेश्चन जो है, name the native country of Louis Braille और what is stylus जो है ये लास्ट में दिए हुए हैं, ठीक है। इनका आंसर जो है मैंने फर्स्ट पेज पे ही आपसे राइट करा दिया, आपको भी ऐसे ही राइट करना है। नेटिव कंट्री कौन सी बताई थी मैंने अभी आपसे, फ्रांस। और स्टाइलस क्या होता है, एक डिवाइस होती है जिससे ब्रेल स्क्रिप्ट में हम राइट करते हैं। ये आपकी आज बुक exercise जो है ये कंप्लीट हो चुकी है। अब आप इसमें क्या करेंगे, इसको अपनी नोटबुक में राइट करेंगे और इसके जो भी आंसर हैं, क्वेश्चन आंसर हैं, उन्हें आप लर्न करेंगे। Okay dear student, thanks.